हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IS हिंदी नमस्कार Study IQ IS हिंदी में आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है मनीश रवास्त और आज हम बात करेंगे Heat और Thermodynamics के बारे में मतलब उश्मा का जो चाप्टर था वो हमने पढ़ लिया था अब उसके बाद जो है हमें इसके कुछ questions को देखना है कि किस तरीके से किस से questions पूछे जाते हैं और आपको किस तरीके से अप्रोच करना है तो इस चाप्टर के बाद मैं इसके बहुत सारे questions कर आउंगा एक अच्छे से हम इसके उपर जो है समीक्षा भी करेंगे और साथ इस तरीके से पूरा का पूरा कोई तरह के doubts हैं इन social media handle पर मुझसे जुड़ सकते हैं lecture की PDF इस telegram group से आप download करेंगे शुरू करते हैं आज के questions सबसे पहला question दिया है कि which one of the following is a reliable measure यहाँ पर निमलिकित में से कौन सा एक विश्वशनी है मापन या मापना है मतलब आप किसी भी चीज को नाप सकते हैं क्या तो यहाँ पर एक reliable measure क्या हो सकता है hotness, coldness, temperature, none of these गर्मी, शीतलता, ताप, पानिया इन में से कोई नहीं तो आपको यहाँ बताना है reliable जो है एक विश्वशनी है measure या मापन क्या है तो सबसे पहली चीज समझे है कि हम क्या किसी इसको माप सकते हैं या नहीं माप सकते हैं तो अगर माल लिया जाए कोई गरम चीज आपने पकड़ ली तो क्या उसको हम इस दाइरे में रख सकते हैं क्या रिलाइबल मेजर है कि गरम है माल लिया जाए कोई बरतन था उस बरतन को आपने चुआ वो गरम था अब उस पे जो है उससे भी जादा कोई दूसरा गरम चीज जाए तो आप क्या बोलेंगे ये गरम है ये उससे भी जादा गरम है तो ये नापने का तरीका तो सही नहीं है जैसे कोई चीज ठंडी है ठंडी है माल लिया जाए वो 10 डिगरी सेल्सियस पे है कोई 5 डिगरी सेल्सियस पे है तो ये जो चीज है 10 से 5 तो 5 वैसे भी ठंडा होगा लेकिन अगर तीन डिगरी की बात करेंगे तो वो इससे भी ज़्यादा ठंडा होगा तो यहाँ पर क्या हो गई यह डिगरी ओफ होटनेस और कोलनेस का हो गया मतलब कि कितने स्थर तक वो गरम है यह ठंडा है यह चीज दर्शा रही है तो हम जो है एक किसी चीज को ना होटनेस से बता सकते हैं ना कोलनेस से बता सकते हैं ना गरमी से बता सकते हैं ना शीतलता से बता सकते हैं क्योंकि यह क्या है यह हमेशा किसी ना किसी के साथ हम क्या कर रहे होंगे वहाँ पर हम तुलनात्मक जो है अध्यान कर रहे होंगे कि यह इसकी तुलन में कम ठंडा है, तो ये कोई भी तरीके से reliable measurement नहीं हुआ, ये एक विश्वष्णिय मापन विधी नहीं हुई, लेकिन अगर हम coldness और hotness को हटा कर, temperature की बात करें, तो temperature हमें बता देता है, कि अगर किसी का 5 degree Celsius है, तो इससे ज़्यादा 10 degree है, तो ये जो है, इससे ज़्यादा गरम होगा, तो ये क्या है, ये बता दे रहा है degree of hotness या coldness की कौन के अंदर कितनी उश्मा है, कितनी शीतलता है, वो हम किसके आधार पर नाप सकते हैं, तो तापमान के आधार पर नाप सकते हैं, तो जो तापमान है, temperature है, वो क्या है अब हमें ऐसे उपकरण की बारे में बताना है, जिसकी मदद से, जिसका उपयोग किसी वस्तूक की गरमाहट या ठंडक को मापने के लिए किया जाता है, ये आपको से पूछा गया है, तो सबसे पहले दिया है, पीको मीटर, अब पीको मीटर का काम क्या होता है, तो भई पीको मीटर का काम है, atomic radii, अब ये क्या होता है, तो किसी भी परमानू के आकार का, जो परमानू का आकार है, उसको मापने के लिए, जो एक यंत्र जो instrument इस्तिमाल किया जाता है वो कौन सा होता है पीको मीटर इसके बाद अगर हम बैरो मीटर की बात करें तो इसका काम है atmospheric pressure ये क्या नापेगा तो atmospheric pressure बताएगा मतलब बैरो मीटर का उप्योग करके हम क्या कर सकते हैं वायू मंडल ये दाब को निकाल सकते हैं, इसके बाद अगर आपसे कोई मैनोमीटर पूछ ले, तो मैनोमीटर का भी क्या है, ये भी आपका प्रेशर नापता है, कॉलम्स में, मतलब इसका भी काम क्या है, दाब निकालने का ही है, लेकिन आपसे कोई धर्मोमीटर पूछ ले तो भई थर्मोमेटर का इस्तेमाल क्या किया जाता है तो तापमान को बताने के लिए तापमान क्या है तो ये बताता है measure the hotness और coldness of an object कि किसी वस्तू के अंदर कितनी गर्माहाट है, किसी ठंडक है उसका इस्तेमाल किसमें किया जाएगा thermometer में, तो उसका answer क्या हो जाएगा D यहाँ पर सही answer हो जाएगा बढ़ते हैं अगले question की तरफ which one is filled in the bulb of a thermometer thermometer के bulb में कौन सा भरा जाता है पारा भरा जाता है, शीशा भरा जाता है तामबा भरा जाता है, चांदी भरा जाता है कई बार आपने thermometers देखे होंगे इन पर readings भी देखी होंगी अब इन readings ये जो होती है ये उपर नीचे समें क्या होता है तो मैंने आपको class में पढ़ाया था कि थर्मोमेटर या तो मरकरी वाले होते हैं या तो alcohol प्रकार के भी होते हैं जिन में alcohol का इस्तिमाल किया जाता है या फिर पारे का इस्तिमाल किया जाता है कहीं पर भी चांदी का इस्तिमाल नहीं होता तामबे का इस्तिमाल नहीं होता लेड का इस्तिमाल नहीं होता है तो ये तीनों जो हैं वो नहीं हो सकते क्या हो जाएगा mercury करी तो आपका आंसर सही होगा पारा तो बेसिकली हम क्या यूज़ करते हैं मरकरी बेस थर्मोमेटर को यूज़ करते हैं इसके लाब विच इस दी नॉर्मल temperature of a healthy person थर्मोमेटर अब यह आपको बताना है कि किसी भी सामानने वेक्ति के अंतरगत या सामानने तापमान बताना है हमको किसका एक स्वस्त वेक्ति के अंदर कोई स्वस्त वेक्ति है इसके अंदर क्या तापमान होना चाहिए उसकी बात की गई है 37 degree Celsius, 37 degree Fahrenheit, 37 Kelvin या इन में से कुछ भी नहीं तो अगर हम बात करें तो देखिए 37 Kelvin कभी नहीं हो सकता 37 degree Fahrenheit भी नहीं होता है, 37 degree Celsius होता है अब confuse करने के लिए पूछा जा सकता है अब ये चीज मैंने आपको क्लास में बताई थी कि अगर हम किसी सामाने वेक्ति का तापमान निकाले तो degree Celsius में वो 37 degree Celsius होना चाहिए Fahrenheit में वो 98.6 degree Fahrenheit होना चाहिए अगर हम रोमर में बात करें तो 29.6 degree Fahrenheit होना चाहिए और वहीं पर Kelvin में बात करें तो 310 Kelvin होना चाहिए इसके आधार पर हम बता सकते हैं कि कोई वेक्ति स्वस्त्य है या नहीं है या उसके body में जुअर है बुखार है ये उससे measure किया जा सकता है तो ये बात आपको समझने आ रही होगी इसके बाद next question देखते है heat always flow उश्मा हमेशा बहती है कैसे from a colder object to a hotter object किसी ठंडी चीज से गरम चीज की और ठंडी वस्तू से गरम वस्तू की और तो ऐसा कभी नहीं होता इसके अलावा heat never flows from one object to other उश्मा कभी भी एक वस्तू से दू उशाओं में की गरम से ठंडा ठंडे से गर्म ऐसा भी नहीं होता है in both the direction कैसा होता है तो in a hotter object to a colder object गर्म वस्तू से ठंडू वस्तू की और जो है उश्मा हमेशा बहती है तो इसका answer क्या हो जाएगा इसका answer होगा B हमेशा उश्मा colder objects hotter object से colder object की तरब बढ़ती है फिर conduction is the method of transfer of heat in चालन उश्मा के अंदर स्थांतरण की विधी है liquids में, solid में, gases में या vacuum में तो देखिये जो transfer of heat होता है या आपका उश्मा का जो स्थांतरन होता है वो तीन प्रकार से होता है एक विधी को कहा जाता है चालन एक को कहा जाता है समवहन और एक को कहा जाता है विकीरन मतलब इसी को हम पता सकते हैं कैसे कैसे एक चीज होती है जिसको कहा जाता है कंडक्शन एक होता है जिसको कहा जाता है रेडियेशन ये तीन तरह की विधिया होती है जिससे कभी भी उश्मा एक जगा से दूसरे जगा जाती है तो भई चालन समवहन और विकीरन तो मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था कि जब भी हम solids की बात करते हैं जब भी हम ठोस पदार्थ की बात करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है वहाँ होता है चालन अगर हम द्रव की बात करें liquids की बात करें और gas की बात कर लें इन दोनों के अंदर होता है समवहन और जब कोई भी वस्तु एक दूसरे को छू नहीं रही होती है वहाँ पर होता है विकी रण तो अब यहाँ पर पूछा है कंडक्शन तो कंडक्शन में सीधे-सीधे क्या आ जाएगा ठोस आ जाएगा तो बही यह हो जाएगा इसका ठोस इसका आंसर क्या हो जाएगा बी इसका correct answer हो जाएगा तो इसमें आप answer लिख सकते हैं कि क्या है तो बी है देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है heat from the sun reaches to us by सूर्य से उश्मा हम तक किसके द्वारा पहुँच रही है अब वही सूर्य तो हमें ना किसी भी तरीके से हमारी पृत्वी को छूता है ना कोई भी तरह से जो है मतलब ना यहाँ पर समवहन हो रहा है ना यहाँ पर चालन हो रहा है यहाँ पर किस वेदी से हो रहा है तो विकीरण से हो रहा है तो यहाँ पर जो है हमने जो बात करी है radiation में sun एक example है मतलब विकीरण में तूरे का एक उधारन सीधे तोर पे आ जाता है तो यहाँ पे character answer क्या हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा radiation इसके बाद देखें बहुत अच्छा कुश्चन है ये भी A bagger wrapped himself with a few layers of newspaper on a cold winter night एक भिकारी ने सर्द रात में अगबार की कुछ परतों में लपेट लिया इससे उन्हें खुद को गर्म रखने में मदद मिल लेगी क्योंकि this helped him to keep himself warm because अब ये जो है क्या हो रहा है एक भिकारी ने सर्द रात में खुद को अगबार की कुछ परतों में लपेटा हुआ है जिससे उसको क्या हो रहा है उसको खुद को गर्म रख पा रहा है तो ऐसा क्यों हो पा रहा है तो पहला option दिया है friction between the layers of newspaper produces heat अगबार की परतों की बीच घर्शन से गर्मी पैदा होती है कि अगबार आपस में टकराता है और गर्मी उत्पन्ने कर देता है तो क्या ये कारण है air trapped between the layers of newspaper is a bad conductor of heat अगबार की परतों की बीच पसी हवा गर्मी की कुछालक होती है इसके अलाबा समाचार पत्र उश्मा का सुचालक होता है अभ देखे अगबार का तापमान आसपास के तापमान से अधिक होता है तो ऐसा नहीं है कोई अकबार भी अगर heat के संपर्क में आएगा, मतलब cold के संपर्क में आएगा, ठंड रात है तो वो भी धीरे-धीरे ठंडी होगा लेकिन यहाँ पर उसको ठंड क्यों नहीं लग रही है तो देखे, fourth option तो इसका हो ही नहीं सकता मतलब D option तो कहीं से भी कहीं तक नहीं होगा, इसके बाद देखे तीसरा option क्या दिया है, न्यूस पेपर इस अ conductor of heat, भाई न्यूस पेपर अकबार कहां से चालक हो गया यह होता, तो हम न्यूस पेपर का इस्तिमाल heat को transfer करने में करते आप बोलेंगे सारे, अकबार जला दीजिए अब यह अकबार को जला दिया, तो अकबार बचा कहां वो कोई conductor थोड़ी हुआ conductor का मतलब है, जैसे आपका बरतन आपने बरतन चड़ाया, उसमें पानी गरम किया उसमें खाना बनाए, तो आपका बरतन थोड़ी जल जाता है तो वो conductor कैसे हुआ तो यहाँ पर C option भी नहीं हो सकता पहला option है, friction between the layers of newspaper कि भई जो अकबार की बीज़ की परते हैं, वो आपस में घर्षन कर रही है और उससे उश्मा उत्पन हो रही है तो ऐसा तो नहीं होता है ऐसा बिलकुल नहीं होता है अब बचा कौन सा option भी तो air trapped between the layers of newspaper is a bad conductor of heat अब जो हवा बीच में फसी हुई है निउस्पेपर के अकबार की परतों की बीच में फसी हवा गर्मी की कुचालक होती है तो उसके अंदर जो गर्मी बनी हुई है वो उसको बाहर नहीं जाने दे रही है और बाहर की चीज अंदर नहीं आने दे रही है जिसके कारण वो व्यक्ती ठंड रात में भी अपने आपको survive कर पाता है तो इसका answer क्या हो जाएगा B answer इसका correct हो जाएगा B is the correct answer फिर a marble tile would feel cold as compared to wooden tile on a winter morning because the marble tile सर्दियों की सुभा लखडी की tile की तुलना में संग्मर्मर की tile थंडी महसूस होगी क्योंकि संग्मर्मर की tile क्या है is a better conductor of heat than the wooden tile is polished while wooden tile is not polished reflects more heat than wooden tile is a poor conductor of heat than the wooden tile अब देखा जाएगे तो लखडी की tile की तुलना में उश्मा का बहतर संवाहक है क्या ये है is a better conductor of heat than the wooden tile तो अगर हम बात करें marble tile जो है वो थंडा क्यों है क्योंकि अगर आप देखेंगे तो बेसिकली जितनी भी चीजें पृत्वी पर हैं पत्थर हैं या चट्टाने हैं ये बहुत जल्दी गर्म होती है बहुत जल्दी थंडी भी हो जाती है तो उसके comparison में अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर पूछा गया है marble tile would feel cold as compared to wooden tile in a winter morning because the marble tile is a better conductor of heat than the wooden tile तो ये जो है answer हो जाएगा कि भई जो marble चीज है मतलब संग्मर्मर की tile जो है वो लखड़ी की tile की तुल्ला में उश्मा का बहतर समवाहक है तो इस पर जब वो ठंड के संपर्क में आता है तो ठंडा हो जाता है और जो लखड़ी की tile है वो उत्ती तेजी से नहीं हो पाती है अब देखी एक question मेंने आप लोगों के लिए छोड़ा है इसके answer मुझे सभी से comment section में चाहिए तो इसका answer बताईए कि shopkeepers selling ice blocks usually cover them with jute sack explain why बर्फ के block बेशने वाले दुकानदार आम तोर पर इने jute की बोरियों से धग देते हैं इसको समझाना है ऐसा करके वो बर्फ के साथ क्या करते हैं और बर्फ का जो चीज़े वो पिघलने से कैसे रोकती है तो इसका answer कहां करना है तो इसका answer proper explanation के साथ मुझे कहां चाहिए comment section में चाहिए comment section में मैं आपके answers का wait करूँगा और उसको मैं review भी करूँगा तो आप वहाँ पर answers जरूर लिख कर बेजें इसके अलावा कोई doubts आते हैं इन social media handle को जोड़ सकते हैं lecture की PDF उपर दिएगए telegram group से download कर लीजेगा और अपने chapter के बाद वापस से इन questions को रख लीजेगा कि हम जब धीरे-धीरे इनको बार-बार जब revise करें दो-दो महिने में exams आने से पहले तो हमारे questions जो हैं हमारे chapter को strong करने में मदद करें और भी कोई तरह की दिक्कत है comment section में बताएंगे topics जो भी लगते हैं उनको लिख देंगे उसके उपर classes मिल जाएंगे आपको thank you very much for watching this have a great day